नमस्कार बच्चों, आज हम आपके साथ हैं with the sample paper MCQ discussion. तो हमने Sample paper 1 के 10 MCQ डिस्कस किए थे पिछले वीडियो में। आज हम 11 से लेकर 20 MCQ डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर एक बुक है, हम आपको रिकमेंड कर रहे हैं, एडुका जोन। एडुका जोन पब्लिशर्स की बुक है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, एडुका जोन, ठीक है। इसमें आपको ये बुक बहुत अच्छी है, हर सब्जेक्ट की अवेलेबल है इस टाइम। आपको फ्लिपकार्ट और अमेजन सारी ऑनलाइन और ऑफलाइन हर जगह यहाँ पर अवेलेबल आपको हो जाएगी ईजिली, ठीक है। ये हर वीडियो में हम आपको बता रहे हैं। इसी बुक से हम यहाँ पर Sample paper जो दिए हैं उसको आपको यहाँ पर कराएंगे। तो आप देख सकते हैं Mathematics स्टैंडर्ड, और ये 2024 एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल आपकी बुक होने वाली है। तो ये इसका फर्स्ट पेज था, कवर पेज जरूर देखिएगा, कवर पेज देख कर ही बुक लीजिएगा, क्योंकि ओरिजिनल बुक आपको तभी मिलेगी जब आपको कवर पेज के बारे में पता पड़ेगा, ठीक है। ये अंदर का जो है ये पहला पेज है, आप देख सकते हैं design of the question paper लिखा हुआ है यहाँ पर। 10 सैंपल क्वेश्चन पेपर है, CBSE बोर्ड का क्वेश्चन पेपर है, फुल्ली solved 2023 का, और Sample क्वेश्चन पेपर 2024 एग्जाम के लिए है। यहाँ पे सारे आपको Sample paper ईजिली मिल जाएंगे, जिससे आप पेपर, अ, जो क्वेश्चन है उसको ईजिली आप सॉल्व कर लेंगे और आप पैटर्न समझ जाएंगे, ठीक है। ब्रेन स्टॉर्म्स मैप भी आपको यहाँ पर मिलेंगे, क्विक रिवीजन भी आपको यहाँ पर मिलेगा। और जो पब्लिशर है वो यहाँ पर है श्री इंटरनेशनल। <clears throat> अब देखिए हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 से। क्वेश्चन नंबर 1 हमने डिस्कस कर लिया था, 1 से लेकर 10 तक पिछले वीडियो में, अगर देखना होगा तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 11 हमारा यहाँ पे, given that sine theta is equal to A upon B, तो sine theta A upon B आपको कॉस थीटा निकालना है। तो you know that cos theta क्या होता है, कॉस थीटा ये होता है under root of 1 minus sine square theta, ये होता है। हम लोग यहाँ पे वैल्यू लगा देंगे cos theta that is under root of 1 minus sine square theta, sine theta A upon B, तो इसका स्क्वायर हो जाएगा A square upon B square. थोड़ा सा सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा, that is answer आपका आ जाएगा under root of B square minus A square upon B square, यही आपका आंसर होगा। तो देख लेते हैं कहीं पे आंसर है B square minus A square upon B square, और बी स्क्वायर का जब अंडर रूट सॉल्व करेंगे तो सिर्फ बी आ जाएगा। सो सी ऑप्शन आपका करेक्ट है, 11 का सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। नेक्स्ट आते हैं ट्वेल्थ क्वेश्चन में। ट्वेल्थ क्वेश्चन आपका ट्रिग्नोमेट्री का है, तो sec theta plus tan theta और multiply by 1 minus sine theta, ये आपको कह रहा है। तो सेक थीटा आपको पता क्या होता है, सेक थीटा होता है 1 अपॉन कॉस थीटा, तो 1 upon cos A plus tan A क्या होता है, sine A upon cos A होता है, तो sine A upon cos A, ठीक है, ये हो गया आपका। और 1 माइनस साइन ए, आगे आपका क्या लिखा है, आगे लिखा है 1 माइनस साइन ए, तो 1 माइनस साइन ए को ऐसे ही रहने दीजिए, 1 माइनस साइन ए। अब देखिए न्यूमरेटर में आपको दिख रहा है 1 प्लस साइन ए, 1 माइनस साइन ए, तो ये आपका हो जाएगा 1 माइनस साइन स्क्वायर ए, ठीक है, और अपॉन में आपका क्या आ जाएगा कॉस ए, ये आ गया कॉस ए। अब 1 माइनस साइन स्क्वायर ए क्या होता है, ये होता है cos square A, cos square A upon cos A, that is आपका बचेगा ये सिर्फ कॉस ए। तो कहीं पे कॉस ए दिख रहा है, वही आपका आंसर है। सो डी आंसर आपका क्या है, करेक्ट है। तो इजी क्वेश्चन था, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है।
नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। थर्टीन में आपको क्या बताना है, एलिवेशन बताना है। क्या बताना है, elevation. A pole is six metre high, cast a shadow of two root three metre along the ground, the sun elevation is. तो मान लीजिए पोल है, पोल की जो लेंथ है वो सिक्स मीटर है, मतलब पोल की हाइट आपकी सिक्स मीटर है। Cast a shadow of two root three, यानी जो शेडो है ये आपकी टू रूट थ्री मीटर की है। आपको बताना है एलिवेशन कितना है, यानी थीटा। तो आपको पता है टेन थीटा क्या होता है, पी अपॉन बी होता है। तो tan theta is equal to six upon two root three ये होता है, ठीक है। अब आपको बताना है यहाँ पर आपका, हाँ, थीटा की वैल्यू क्या आएगी, तो ये वन अपॉन रूट थ्री आ रहा है, टेन थीटा से टू थ्री या six, three upon root three, sorry, tan theta equal to three upon root three. इसको फर्दर सॉल्व करते हैं, थ्री अपॉन रूट थ्री, तो ये हो जाएगा root three into root three, three को लिख सकते हैं अपॉन रूट थ्री, तो रूट थ्री से root three cancel, tan theta root three कब होता है, जब आपका थीटा होता है sixty degree. Okay, so answer आपका आ जाएगा ए ऑप्शन करेक्ट होगा, theta equal to sixty degree. Next आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आते हैं और थोड़ा सा हम इसको नीचे करेंगे कि आपको दिखाई दे। हाँ, so you can see question number fourteen, if the perimeter and the area of circle are numerically equal, तो पेरीमीटर क्या होता है, circumference that is two pi r, ठीक है, एरिया क्या होता है पाई आर स्क्वायर, ये दोनों इक्वल है। Then the radius of the circle is, तो पाई से पाई कैंसिल, आर से स्क्वायर कैंसिल, तो आर की वैल्यू क्या आ गई, टू आ गई। कितनी आ गई, टू यूनिट्स आ गई। तो यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ए ऑप्शन आपका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आते हैं। It is proposed, question number fifteen ध्यान से देखिए, it is proposed to build a new circular park of equal in area to the sum of the areas of two circular park of diameter sixteen and twelve, the radius of the new park is. तो देखिए यहाँ पर क्या है, दो पार्क हैं, दो छोटे पार्क से एक बड़ा पार्क बन रहा है। मान लीजिए एक ये पार्क है और एक ये पार्क है, दो छोटे पार्क से क्या बन रहा है, एक बड़ा सा पार्क बन रहा है जिसकी रेडियस आप मान लें कैपिटल आर, ठीक है। इसकी रेडियस आपको पता है सिक्सटीन मीटर डायमीटर, तो इसकी रेडियस हो जाएगी एट मीटर, ठीक। और इसकी रेडियस अगर ट्वेल्व मीटर डायमीटर है तो इसकी रेडियस हो जाएगी सिक्स मीटर, और आपको इसकी रेडियस निकालनी है। तो दोनों का जो एरियाज है, इनका एरिया प्लस इनका एरिया इसके एरिया बराबर है। तो आप अगर पाई कॉमन लेते हैं, पाई आर स्क्वायर होता है, तो पाई कॉमन लिया तो r square that is eight square और plus six square equal to क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, ओके।
तो यहाँ से पाई से पाई कैंसिल, एट स्क्वायर आपका होता है सिक्सटी फोर, सिक्स स्क्वायर होता है thirty six equal to R square, ये हंड्रेड हो जाएगा और आर की वैल्यू आ जाएगी आपकी टेन, आर की वैल्यू क्या आ जाएगी टेन आ जाएगी, टेन मीटर्स, यही आपका आंसर होगा। सो आप देख सकते हैं ये और answer will be answer number A, ठीक है, फिफ्टीन का ए आंसर आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर, थोड़ा सा ऊपर कर देंगे, आपको ध्यान से दिखेगा। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और एडुकाजोन जो बुक है इसमें सारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, पूरी सॉल्व आपको मिल जाएगी, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आंसर भी लगभग सही है यहाँ पर। नेक्स्ट आते हैं, there is a square board of side two A, ठीक है, सर्कमस्क्राइबिंग अ रेड सर्कल। तो रेड सर्कल यानी कलर तो आपको नहीं दिखेगा क्योंकि यहाँ ब्लैक एंड व्हाइट में दे दिया है, ठीक है। Jaydev is asked to keep a dot on the above said board, ठीक है। The probability that he keeps the dot on the shaded region is, तो आपको बताना है probability that he keep the dot on the shaded region. तो ये आप देख सकते हैं स्क्वायर है सर्कमस्क्राइबिंग अ सर्कल, ठीक है, ये एक स्क्वायर बना है सर्कमस्क्राइबिंग अ सर्कल, यानी सर्कल के चारों बाउंड्रीज को टच कर रहा है। तो ये शेडेड रीजन आपको दिख रहा है, इसी पे कहीं डॉट रखा गया है। आपको बताना है प्रोबेबिलिटी, इस डॉट रखने की प्रोबेबिलिटी क्या है। तो पहले आप निकालेंगे शेडेड रीजन का एरिया, ठीक है। एरिया ऑफ शेडेड रीजन कैसे निकालेंगे, area of square minus area of circle. तो area of shaded, shaded region हम लोग निकालते हैं यहाँ पे area of shaded region, that is area of square. Square board side A है तो एरिया ऑफ स्क्वायर हो गया four A square minus side two A है तो रेडियस हो जाएगी ए, तो pi into A square, pi into A square. ये आपका हो गया, ये आपका हो गया एरिया ऑफ शेडेड रीजन। अगर ए स्क्वायर कॉमन ले ले तो four minus pi, A square common ले ले तो फोर माइनस पाई, ये आपका शेडेड रीजन का एरिया हो गया। अब आपको प्रोबेबिलिटी बतानी है, प्रोबेबिलिटी बतानी है कि डॉट जो है यहाँ पे रखा गया हो, तो area of shaded region upon area of square यही होना चाहिए। तो प्रोबेबिलिटी आपकी हो जाएगी area of shaded region that is A square four minus pi upon area of square that is four A square. इससे कैंसिल तो four minus pi upon four, तो आई थिंक ये बी ऑप्शन आपका क्या होगा, करेक्ट होगा। बिल्कुल सही है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट होना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। किसी भी आंसर में आपको डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, ध्यान से देखिए। Two cards of heart, four card of spades are missing from a pack of fifty two cards. A card is drawn at random from the remaining pack. What is the probability of getting a black card? यानी फिफ्टी टू में से पहले आपको पता होना चाहिए ब्लैक कितने होते हैं। फिफ्टी टू में से ट्वेंटी सिक्स आपके ब्लैक होते हैं और ट्वेंटी सिक्स आपके क्या होते हैं, ट्वेंटी सिक्स आपके रेड होते हैं। ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है।
अब कह रहा है two cards of heart and four card of spade are missing. तो पहले आपको बताना है टोटल जो कार्ड्स हैं आपके पास वो कितने हैं। तो देखिए 52 टोटल होते हैं और इसमें कितने मिसिंग है, four plus two six missing है। तो आपके पास कितने कार्ड हैं, यानी आपके पास है 46 कार्ड है, ये आपके पास टोटल कार्ड हो गया, ठीक है। अब आपको ब्लैक कार्ड निकालना है, क्या निकालना है, ब्लैक कार्ड। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ब्लैक कार्ड, तो ब्लैक कार्ड कितने मिसिंग होंगे, देखिए स्पेड जो होता है वो ब्लैक का होता है, 26 में से 4 आपके ब्लैक के मिसिंग है, तो ये आपका हो गया 22 हो गया, क्या हो गया 22 अपॉन 46। इसको इसी में कन्वर्ट करते हैं, छोटे करने की जरूरत नहीं है। और आपका बी ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, सो बी ऑप्शन आपका क्या है यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पर, ठीक है। ये आपका बी ऑप्शन आपका क्या आएगा, करेक्ट आएगा। क्वेश्चन नंबर 18 देखते क्या है, the upper limit of the modal class of the given distribution is. आपको अपर लिमिट बतानी है मॉडल क्लास की गिवन डिस्ट्रीब्यूशन की। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको क्लास इंटरवल बनाना पड़ेगा पूरा। तो क्लास इंटरवल और ये आपकी हो जाएगी क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी और आपकी हो जाएगी फ्रीक्वेंसी, ये आपको बनाना पड़ेगा तभी आप इसको सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो इसको बनाने की कोशिश करते हैं, देखिएगा। सबसे पहले क्लास इंटरवल, यहाँ पे देखिए दिया हुआ है बिलो 140, तो बिलो 140 और उसके बाद 145 है, तो ये आपका हो जाएगा 135 से 140, 135 से 140, ठीक है। उसके बाद आपका होगा 140 से 145, 140 से 145, फिर आपका हो जाएगा 145 से 150, फिर आपका हो जाएगा 150 से 155 तक एंड सो ऑन, ठीक है। आगे बनाने की जरूरत नहीं है, इसी में आ जाएगा। और सी एफ आपको जो दिया है ये आपका दिया ही है 4 11 29, उसके बाद 40 एंड सो ऑन। फ्रीक्वेंसी आपका दिया है 4 से, अच्छा पूरा फाइंड करेंगे तभी पता चलेगा, मोड है तो 155 से 160 हो जाएगा, 160 से 165 हो जाएगा और यही लास्ट होगा। सी एफ 40 है, इसके बाद 46 है, इसके बाद 51 है। फ्रीक्वेंसी कैसे माइनस करना पड़ेगा आपको, तो 4 7 18, ये 4 आएगा, 7 आएगा, ये 18 आ जाएगा। उसके बाद आपका 11 6 5, 11 6 और 5, 11 6 और 5, ठीक है। तो ये आपका आ गया पूरा। अब यहाँ पे कह रहा है कि आपको बतानी है मॉडल क्लास की अपर लिमिट। तो इसमें मॉडल क्लास मतलब जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा हो, सो आपको दिख रही होगा ये मॉडल क्लास है इसकी, यानी फ्रीक्वेंसी 18 है, so this is the modal class. इसकी अपर फ्रीक्वेंसी, अपर लिमिट क्या है, इसकी अपर लिमिट है 150। क्या आएगा आंसर, 150 आपका आंसर आ जाएगा, यही आपका फाइनल आंसर है। तो देख लेते हैं इसमें ऑप्शंस में क्या आंसर आ रहा है। बिल्कुल सही है, 150 हमारा आंसर आ रहा है, 150 इज द करेक्ट आंसर, ठीक है। So D option is correct.
नेक्स्ट आते हैं directions. Question number 19 20 are assertion reason based questions, ठीक है। स्टेटमेंट क्या रहा है, total surface area of the top is the sum of the curve surface area of the hemisphere, ठीक है, plus the C S A of the cone, बिल्कुल सही है। इसका जो टोटल सरफेस होगा तो ये होगा और प्लस ये होगा। Top is obtained by joining the plane surfaces of the hemisphere and cone together, बिल्कुल सही है, तो इसका करेक्ट रीजन भी है। सो ए ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, बोथ असर्शन रीजन करेक्ट है और वो करेक्ट आपका रीजन भी है, ठीक है, तो इसका ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 20 में। 20 देखते क्या है, assertion minus five, minus five by two, zero, five by two is in arithmetic progression. तो कॉमन डिफरेंस आप निकाल लीजिए। कॉमन डिफरेंस अगर देखेंगे तो माइनस, इसका अगर कॉमन डिफरेंस देखें तो five by two minus zero, तो ये क-, ये आ रहा है फाइव बाई टू का, ये फाइव बाई टू नहीं आ रहा है, तो ये आपका गलत हो गया, ये गलत हो गया, कॉमन डिफरेंस सेम नहीं आ रहा है, ठीक है। अब आते हैं जो कॉमन डिफरेंस है, एक मिनट जरा इसको सॉल्व करना पड़ेगा। कॉमन डिफरेंस, एक मिनट इसको हम जरा सॉल्व करके देख लेते हैं, कॉमन डिफरेंस सेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। माइनस करके यहाँ चेक करना पड़ेगा। कॉमन डिफरेंस क्या होता है, second term minus first term होता है। तो देखिए minus five by two, minus five by two, minus minus five, ये हो गया, तो minus five by two plus five ये हो जाएगा, टू एलसीएम आएगा, माइनस फाइव और प्लस टेन यानी फाइव बाई टू आ गया। अब से इसको देख लेते हैं, ये भी आएगा five by two minus zero, five by two सही आ रहा है, यानी असर्शन आपका करेक्ट है, असर्शन आपका करेक्ट है। अब आते हैं रीजन पे, the terms of an arithmetic progression can not have both positive and negative rational number, ये गलत है, दोनों हो सकते हैं, पॉजिटिव भी हो सकता है निगेटिव भी हो सकता है, तो आपका असर्शन करेक्ट है पर रीजन आपका फॉल्स है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो आपको अगर ऐसे वीडियोस और देखने हैं तो लाइक और सब्सक्राइब करिए चैनल को, आगे आपके जो सॉल्यूशंस हैं वो आपके आते रहेंगे Sample paper के। इसके बाद हम सेक्शन बी डिस्कस करेंगे और एडुकाजोन जो किताब है एडुकाजोन, इसको आप परचेज कर सकते हैं, ठीक है। एडुकाजोन आप सारे सब्जेक्ट में अवेलेबल है, तो इसको परचेज करिए और सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी easily. Okay, thank you and stay connected for recent updates of upcoming chapters.